हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को टबाएं लेटिस न्यूज सबसे पहले देखने के लिए फेस्टिव सीजन में अपनी विक्री को बढ़ाने के लिए फोर्ड इंडिया अपनी एस्पायर फेसलिफ्ट को लॉंच करने की तयारी कर रही है कंपनी की तरफ से ब्लॉक एडेट वाला मीडिया अनवाइट भेजा जा रहा है जो की 4 अक्टूबर के लिए है वही सोर्स की माने तो यह अनवाइट नई एस्पायर फेसलिफ्ट के लिए होगा कीमत की बात करें तो एस्पायर फेसलिफ्ट संभावित कीमत 5.5 शूम्य लाख रूपे से शुरू हो सकती है एस्पायर के साथ फोर्ड हैचपेक फिगो का फेसलिफ्ट मॉडल भी उतार सकती है हाला की कमपणी ने इस बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं दी है नए एस्पायर में इस बार नए डिजाइन वाला बंपर, बड़ी फ्रंट क्रिल, सिल्वर फिनिश में और नए हैर लाइट्स मिलेंगी इसके अलावा कमपणी इसके केविन को भी अपग्रेड करेगी इसके अलावा इसमें सिंक तीन इंफोटेमेंट सिस्टम दिया जा सकता है, कार की सीट्स को स्पोर्टी टच दिया जा सकता है इंजन की बात करें तो फेसलिफ्ट, एस्पायर, पैट्रोल और डीजल दोनु इंजनों में मिलेगी इसमें एक दशमलव दो लीटर का ड्रेगन सीरीज बाला नया पैट्रोल इंजन मिलेगा जो की नोच है पीएस की पावर और एक दो शुन्य अनम का टॉप देगा इसके अलावा नई एस्पायर में एक दशमलव पाँच लीटर का डीजल इंजन मिलेगा जो की पाँच स्पीड मैनुवल गियरबॉक्स के साथ होगा कायास लगाए जा रहे हैं कि इसमें आटोमेटिक गियरबॉक्स की सुविधा मिल सकती है इस समय कॉमपेक्ट सेडान सेगमेंट में मारिती की डिजायर होंडा की अमेज काफी पॉपुलर हैं जबकि हुंड़ई की एक सेंट भी लोगों को पसंद आ रही है वैसे compact sedan segment में Ford को अभी तक बहुत बड़ी काम्याबी तो नहीं मिली है लेकिन company को उमीद है कि नया model इस बार बहतर प्रदर्शन करेगा